हाय हेलो एवरीवन। तो इस वीडियो में मैं बता रही हूँ बच्चों को जो पेट में दर्द होता है, बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। ऑलमोस्ट I think 100% mean सारे बच्चों को कभी ना कभी पेट में दर्द हुआ ही होगा या बहुत ही कॉमनली होता है। तो क्या क्या कॉमन रीजंस हैं और आप घर पे क्या क्या कर सकते हैं, इवन कुछ ऐसी चीज़ें जिनके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, एंड कब आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, कब ट्रीटमेंट बहुत ही ज़रूरी है, या कुछ कुछ ऐसी कंडीशन जो इमरजेंसी भी होती हैं, मीन्स उसमें आप अगर एक दो दिन का डिले भी नहीं कर सकते हैं, तो उसमें किस टाइप का पेन दर्द होता है या क्या क्या कंडीशंस ऐसी हो सकती हैं कि बच्चे को पेट दर्द के अलावा क्या क्या और हो रहा है कि आपको उस टाइम बिल्कुल भी वेट नहीं करना चाहिए। तो वो सब मैंने इस वीडियो में बताया, तो आप जो वीडियो है वो एंड तक पूरा देख लीजिएगा। तो सबसे पहले आता है कि किस टाइप के दर्द होते हैं। एक तो हो गया कि बच्चों को कभी कभी बहुत ही हल्का सा दर्द हुआ पेट में, स्पेशली या तो नाभि के पास या कहीं भी, मीन्स कोई साइड जो है पेट में कभी ऊपर हो गया कभी नीचे हो गया, मतलब बहुत ही हल्का सा है और बहुत ही ऐसा नहीं है कि डेली होता है, कभी महीने में एक दो बार हो गया, तो उसके लिए कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो हो जाता है। जैसे काफ़ी कॉमन से रीजंस हैं, बच्चे ने कोई जंक फूड खा लिया था, बच्चे ने कोई मैदा वाले आइटम, पिज़्ज़ा, बर्गर, ये सब कभी ज़्यादा खा लिया था तो बच्चे को गैस बन जाती है, पेट दर्द हो जाता है। या हो सकता है कि बच्चे को गैस्ट्राइटिस का प्रॉब्लम हो रहा हो, वो भी स्पेशली खाने की वजह से रहता है। बच्चों की ईटिंग हैबिट्स काफ़ी बच्चों की रहती हैं कि वो हेल्दी नहीं खाते हैं, बिस्किट्स खा रहे हैं, नमकीन खा रहे हैं, या फिर बहुत ही मसाले वाली चीज़ें भी कभी कभी खा लेते हैं, तो जिससे कि बच्चों को हो सकता है कि पेट में थोड़ा सा जलन हो। तो अगर ऐसा है कोई खाने के बाद पर्टिकुलरली आप नोटिस करते हैं तो वो उन खानों को जो है अवॉइड करना है। वैसे भी आपको जो है जंक फूड जो है जितना आप कम से कम देंगे वो अच्छा है। आजकल जो है टोटली अवॉइड करना बहुत ही मुश्किल रहता है, लेकिन आप जितना कोशिश कर सकते हैं अच्छा है। आप खाने की वैरायटीज़ रखिए, और जैसे अगर आप हेल्दी रिप्लेस मील कर सकते हैं, मीन्स उसको जो है घर पर ही किसी अच्छे इंग्रेडिएंट से बनाइए, जैसे बाहर का आता है मैदा का होता है, आप घर में उस चीज़ को गेहूं से बना लीजिए। और जो है बाकी भी अगर आप घर पर भी वैरायटी रखेंगे तो बच्चों को क्रेविंग्स कम होगी। इससे रिलेटेड मेरे काफ़ी सारे वीडियोस हैं कि आपको बच्चों को अगर बच्चा खाना नहीं खाता है या बच्चा जो है कंप्लीट न्यूट्रिशन के ऊपर स्पेशली, मीन्स के आपको बच्चे में दिन में एक कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, क्या क्या विटामिन्स का क्या रोल है, वो सारे वीडियोस हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है कि आपको मीन्स क्या देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए, तो आप वो देख सकते हैं। Then next आता है कि अगर बच्चे को बहुत ही सीवियर पेन है, तो डेफिनेटली आपको वेट नहीं करना चाहिए, उस टाइम आपको डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए, क्योंकि सीवियर पेन जो है बहुत ही मतलब बहुत कॉमन कंडीशंस नहीं हैं, जैसे कभी अपेंडिसाइटिस हो गया या कुछ सर्जिकल प्रॉब्लम हो गया, इंट्यूससेप्शन बोलते हैं, या पेट में ऑब्स्ट्रक्शन, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन बोलते हैं, ये सब कुछ सर्जिकल कंडीशंस होती हैं जो कि हो जाती। तो और क्या है, मैंने खुद एक बच्चा देखा हुआ है जो कि 3 मंथ का था एंड पेरेंट्स जो है बच्चे को 3 मंथ से ही बिस्किट्स खिलाते थे, तो बेबी को डाइजेस्ट नहीं होगा तो बच्चा सर्जिकल कॉम्प्लिकेशन के साथ आया एंड फाइनली उसकी सर्जरी करनी पड़ी थी। तो आप जो है वीनिंग के ऊपर भी मेरा अलग वीडियो है, आप वो देख सकते हैं। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि आप अवॉइड कर सकते हैं अगर आपको नॉलेज है सही, तो ये नहीं करना है। Then finally यहाँ मैं बात कर रही हूँ जो यूजुअली 3 से 8 साल के बच्चों में ज़्यादा पेन होता है, उससे छोटे बच्चों में या तो वो बच्चे उतना बता भी नहीं पाते हैं या फिर उतना कॉमन नहीं है। और ये जो है थोड़े से बड़े बच्चों में 3 से 8-10 साल तक के बच्चों में ज़्यादा होता है। तो इसके कॉमन रीज़न और क्या है, एक गैस्ट्राइटिस हो गया, दूसरा हो गया जंक फूड या अनहेल्दी फूड हो गया। Then एक आता है कि कॉन्स्टिपेशन। ज़्यादातर आपने देखा होगा कि कॉन्स्टिपेशन जो है बच्चों में बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। तो जब कॉन्स्टिपेशन हो रहा होता है उस टाइम एक तो बच्चे खाना भी नहीं खाते हैं, बच्चों को पेट दर्द भी होता है, और थोड़े टाइम बाद क्या रहता है जब बच्चे पॉटी ट्रेन हो जाते हैं तो उनको फिर वो पॉटी होल्ड करना सीख जाते हैं, जिससे क्या है पेट दर्द और ज़्यादा बढ़ सकता है। तो आपको जो है पॉटी ट्रेनिंग एक एग्जैक्टली कैसे कराना चाहिए एंड आप ठीक से कराइए, क्योंकि काफ़ी बार क्या रहता है कि मीन्स बच्चे को काफ़ी जल्दी अगर आपने पॉटी ट्रेनिंग दे दी है, बच्चा नहीं बता पाता है, या कभी बच्चे को कॉन्स्टिपेशन हुआ जिसकी वजह से भी बच्चे पॉटी होल्ड करते हैं, तो जिससे क्या होगा दर्द बढ़ जाएगा। Then कुछ अदर कॉमन रीजंस क्या हैं, लैक्टोज इंटॉलरेंस। तो लैक्टोज इंटॉलरेंस में कुछ बच्चे जो हैं हो सकता है कि शुरू में ना हो, क्योंकि इसका कोई एज नहीं रहता है, कभी भी स्टार्ट हो सकता है। तो हो सकता है कि आपका शुरू में बच्चा डाइजेस्ट कर लेता था दूध, तो आपको लगता है कि बच्चा दूध ना पीने के लिए बहाने बना रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। काफ़ी बच्चों को लैक्टोज इंटॉलरेंस बाद में हो जाता है एंड काफ़ी बार जो है वो सही भी हो जाता है। तो पेट दर्द होता है या उल्टी जैसा आता है दूध पीने के बाद, तो आप थोड़े दिन जो है दूध की क्वांटिटी कम करके देख लीजिए या फिर बंद करके देख लीजिए। लैक्टोज इंटॉलरेंस के ऊपर मेरा एक डिटेल्ड वीडियो है, आप वो देख सकते हैं। इवन दही जो रहता है वो काफ़ी बच्चे टॉलरेट कर लेते हैं।
Then next आता है एलर्जी, फूड एलर्जी। तो इसमें मिल्क एलर्जी भी एक काफ़ी कॉमन है, या फिर नट्स से एलर्जी है, या एग एलर्जी है, बच्चों को किसी पर्टिकुलर फूड से एलर्जी है, तो आप वो नोटिस करिए कि बच्चे को किस खाने से एलर्जी है। अगर ऐसा रहता है कि कभी बच्चे ने कोई पर्टिकुलर फूड खाया उसके बाद ही बच्चे को पेट दर्द हुआ, मीन्स ऐसा नहीं है कि वो अनहेल्दी फूड है, बट वो एलर्जी है। कभी कभी जो रहता है बच्चे जैसे जैसे बड़े हो जाते हैं वो एलर्जी भी धीरे धीरे कम हो जाती है, एंड कभी कभी वो हमेशा रहती है, तो वो डिपेंड करेगा। और तो कभी आपको ऐसा लगता है कि बच्चे ने ये खाना खाया है जिसके बाद बच्चे को पेट दर्द काफ़ी हुआ था, तो फिर वो जो है आप उस खाने को उस टाइम एटलीस्ट कुछ महीनों तक अवॉइड करिए। Then एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होता है बच्चों में कीड़े का प्रॉब्लम। तो कीड़े की दवा जो है हर 6-6 महीने पे कीड़े की दवा देते रहिए। इसके लिए मेरा एक अलग वीडियो है, उसमें आपको पता चल जाएगा क्या क्या सिम्टम्स हैं, कैसे करना है, क्या है, आप वो देख सकते हैं। Then one next आता है एक स्ट्रेस या एंजाइटी। तो काफ़ी बच्चे क्या रहते हैं, उनको स्कूल जाना नहीं पसंद है, या फिर कोई स्ट्रेंजर आ गए, कोई नए लोग आ गए, या कुछ एनवायरनमेंट चेंज है, या स्कूल में भी कभी मैडम ने डांट दिया तो उनको आपने देखा होगा सुबह सुबह बच्चे को रहेगा कि पेट दर्द हो रहा है, तो वो स्ट्रेस से ऐसा नहीं है कि बच्चे बहाना मार रहे हैं, बच्चे को पेट दर्द हल्का सा होता है। वो जो रहता है स्ट्रेस की वजह से या एंजाइटी की वजह से या घर में कोई प्रॉब्लम्स हैं उसकी वजह से हो रहा है। तो आपको वो प्रॉब्लम फाइंड आउट करनी है एंड उसका सॉल्यूशन वो ऑब्वियसली आप ही ढूंढ सकते हैं। अगर बच्चे को स्कूल में पढ़ाई में प्रॉब्लम हो रही है या बाकी बच्चों से इंटरेक्शन में प्रॉब्लम हो रही है या घर में कोई किसी और से प्रॉब्लम हो रही है, तो आपको सॉल्व करना है, जिससे क्या है धीरे धीरे जो है वो जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। Then next आता है यूटीआई। तो जो यूरिन इन्फेक्शन रहता है, तो वो जो फीमेल चाइल्ड है उसमें ज़्यादा कॉमन है लड़कों के कंपैरिजन। तो उसमें भी क्या है, सिर्फ वो पेट दर्द नहीं होगा, हो सकता है कि ये जो है काफ़ी लंबी प्रॉब्लम भी हो जाती है। काफ़ी पेशेंट आते हैं जो एक महीने से पेट दर्द हो रहा था, बट वो वही सोचते हैं कि ऐसे ही होगा, क्योंकि यूजुअली क्या रहता है बहुत सीवियर पेन नहीं होता है। फिर जब बहुत ठीक नहीं हो रहा होता है या बाकी सिम्टम्स आ जाते हैं लाइक बर्निंग मिक्चुरेशन, पेशाब करते में जलन होना या बुखार होना, तब पेशेंट आते हैं। इवन काफ़ी पेशेंट आते हैं जिनको 7 दिन से बुखार था, एक महीने से पेट दर्द था, उनमें निकलता है यूरिन इन्फेक्शन, और वो सिंपली एक 6-7 दिन की दवा देने से ठीक हो जाता है। तो आपको इतना डिले क्यों करना है। तो अगर बच्चे को कभी कभार पेट में दर्द हुआ तो आप जो है ठीक है वो नोटिस करिए किस चीज़ से हुआ। लेकिन अगर आपके बच्चे को पेन काफ़ी रिकरेंट है, एटलीस्ट वीक में 3-4 बार होता है मिनिमम, या उससे ज़्यादा होता है, डेली होता है, या कोई पर्टिकुलर साइट पर कोई एक ही जगह बच्चा बताता है कि इसी जगह पेट दर्द हो रहा है, तो आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। Then next आता है जो कि बहुत ही कॉमन है बच्चों में, मिसेंट्रिक लिम्फेडेनाइटिस। तो इसमें क्या रहता है, बच्चों में लिम्फ नोड जो है, पेट के जो लिम्फ नोड हैं वो बड़े हो जाते हैं। तो बाकी ऐसे कुछ बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगा, मे बी हो सकता है कुछ बच्चों में कभी कभी फीवर आ जाए, या फिर यूजुअली जो रहता है एक्सीडेंटल फाइंडिंग मिलती है ये, तो उसमें पेट दर्द काफ़ी कॉमन है। उसका भी मीन्स क्या है, किसके हिसाब से, उसके हिसाब से ट्रीटमेंट देके वो भी ठीक हो जाता है। उसमें भी आपको ऐसा कुछ बहुत ही सीरियस कंडीशन नहीं है। ऑब्वियसली डिपेंड करेगा कि साइज़ क्या था, स्मॉल साइज़ है तो वो जो है मेडिकेशन दे के ठीक हो जाता है। Then कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जिनका एग्जैक्टली प्रॉपर ट्रीटमेंट चाहिए। वो ऐसा नहीं है कि पेट दर्द की दवा दे दिए तो उससे टेम्प्रेरी रिलीफ मिल जाएगा, बट वो कंडीशन ठीक नहीं होगी। जैसे हो सकता है सीलियक डिसीज़ है बच्चे को, हो सकता है साथ में जो है बच्चे का एनीमिया भी बढ़ता जाएगा, या कुछ और भी चीज़ें हो सकती हैं उसके साथ। Then next आता है एब्डोमिनल ट्यूबरकुलोसिस। इंडिया में काफ़ी कॉमन है टीबी जो है, और जो है तो बच्चों में भी मिलता है एब्डोमिनल ट्यूबरकुलोसिस। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं मिलता है, काफ़ी केसेस मिलते हैं। तो अगर बच्चे को काफ़ी टाइम से पेन दर्द है तो फिर जो है आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखा लेना चाहिए। Then next आता है कुछ इमरजेंसी कंडीशन लाइक अपेंडिसाइटिस हो गया, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, या gastric ulcer, sickle cell crisis हो गया जो कि खून की बीमारी रहती है। तो इन सब चीज़ों में जो रहेगा वो बहुत ही सीवियर पेन रहेगा। तो बहुत ही ज़्यादा दर्द है तो फिर आप बिल्कुल भी वेट मत करिए, आप इमरजेंसी में जाके दिखा लीजिए, क्योंकि ये जो रहती है एक बहुत ही इमरजेंसी कंडीशन है। Then next कुछ ऐसे कंडीशन है लाइक कि गैस्ट्रोएंटराइटिस इन्फेक्शन हुआ, बच्चे को डायरिया हुआ था, तो उसके बाद हो सकता है कि 2-4 दिन बच्चे को रिकवरी होने में 4-5 दिन हो सकता है बच्चे को हल्का सा पेट दर्द रहेगा, लेकिन अगर धीरे धीरे कम होता जा रहा है तो that's okay. लेकिन अगर बच्चे का पेट दर्द बढ़ रहा है और या कुछ और भी प्रॉब्लम हो रही है साथ में उसके साथ, तो फिर जो है आपको डिले नहीं करना है। Then one is pica. Pica के ऊपर भी मेरा एक अलग वीडियो है, आप वो डिटेल में देख सकते हैं। अगर आपका बच्चा जो है मिट्टी खाता है या कुछ ऐसे खाता है तो वो जो है उसका एक प्रॉपर ट्रीटमेंट चाहिए, वो आप देख लीजिएगा। तो हम इसमें टेस्ट क्या क्या करेंगे, रूटीन ब्लड टेस्ट करेंगे जिसमें हीमोग्लोबिन देखेंगे, टोटल काउंट्स देखेंगे, ये कोई इन्फेक्शन वगैरह तो नहीं है, या टीबी के टीबी है या बाकी जो है एनीमिया तो नहीं है, then urine infection तो नहीं है, उसके लिए यूरिन रूटीन, यूरिन कल्चर, और अगर लगता है कुछ स्टूल इन्फेक्शन है या वर्म्स प्रॉब्लम है तो स्टूल एग्जामिनेशन कर सकते हैं, LFT, RFT, जो किडनी के और लिवर के टेस्ट हैं वो ऑब्वियसली हर बच्चे में नहीं करते हैं, वो जब चेक करते हैं बच्चे को, वो एग्जामिनेशन करते हैं तो हमको अगर कुछ लगता है, कुछ फाइंडिंग है तो उसके हिसाब से हो सकता है कि liver function test, routine function test, but usually ultrasound जो है एक बहुत ही यूज़फुल टूल रहता है इसमें, तो काफ़ी चीज़ें डिटेक्ट हो जाती हैं अल्ट्रासाउंड से, तो वो बच्चे के अकॉर्डिंग हम जो है एडवाइस करेंगे एंड ट्रीटमेंट भी उसी के अकॉर्डिंग रहेगा। तो इसमें यूजुअली जो ट्रीटमेंट क्या रहेगा वो वही है कि डाइट मॉडिफिकेशन, अगर बच्चे जो हैं डाइट ठीक से नहीं लेते हैं और कॉन्स्टिपेशन रहता है तो उसके लिए पपीता या कॉन्स्टिपेशन वाला मेरा वीडियो आप देख लीजिएगा, उसमें क्या क्या देना चाहिए, क्या क्या अवॉइड करना चाहिए, तो वो सारा डाइट मॉडिफिकेशन रहेगा। बच्चे को थोड़ा सा एक्टिव रखिए एंड अगर कोई सोशल मीन्स या कोई स्ट्रेस एंजाइटी वाला फैक्टर है तो उसको हटाना है। डीवर्मिंग जो है कीड़े की दवा आप हर 6-6 महीने पे देते रहिए एंड खाने में जो है दही ऐड करिए, फाइबर रिच फूड ऐड करिए, ग्रीन वेजिटेबल या वेजिटेबल फ्रूट्स काफ़ी ऐड करिए। Then Honey हो गया, शहद हो गया, जिंजर हो गया, थोड़ा सा हींग हो गया, ये सब जो है आप बच्चे के खाने में डेली में ऐड कर सकते हैं। एंड जो है बहुत ज़्यादा मसाले वाला या बहुत ज़्यादा तला भुना खाना या फ्राइड आइटम्स घर पर भी, क्योंकि उससे भी थोड़ा थोड़ा जो है पेट दर्द और गैस्ट्राइटिस हो सकता है, तो वो सब अवॉइड करना है। Then next आता है कि डेंजर साइंस, जो कि आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। भले ही पेट दर्द जो है हल्का पेट दर्द है तो आपको ये जो है अगर ऐसा पेट दर्द के साथ साथ ये चीज़ें भी हैं तो आपको जो है डॉक्टर को ज़रूर दिखा लेना है। तो एक तो जो हो गया कि पेट दर्द काफ़ी फ्रिक्वेंट है, मीन्स ऐसा नहीं है कि कभी पेट दर्द हुआ था बहुत हल्का सा, एक तो पेट दर्द अगर बहुत ज़्यादा है या फिर जो है पेट दर्द बहुत ही ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो रहा है, काफ़ी ऑलमोस्ट डेली होता है, या बहुत ही मीन्स बच्चा जो है उतना एक्टिव भी नहीं है जैसे बच्चा पहले एक्टिव रहता था, अभी उतना एक्टिव नहीं है, या बच्चे का जो है पेट फूल रहा है, बच्चा जो है पीला सा दिखता है, मीन्स अनीमिया हो गया है या पीलिया हो गया है, बच्चे की आंखें जो हैं या हाथ जो हैं आपको हल्के से सफ़ेद से दिखते हैं, मीन्स उतना रेडिश पिंक जो ग्लोइश करते हैं बच्चे के वैसे नहीं दिखते हैं, या फिर बच्चे को कभी क्या है ये एब्डोमिनल इंजरी हुई थी, मीन्स पेट में कभी चोट लग गई थी, बच्चे को कभी कभी खेलते में लग जाती है एंड काफ़ी बार होता है कि बच्चे नहीं बताते हैं। तो अगर सडनली बच्चे के पेट में दर्द होना शुरू हुआ है तो आपको ज़रूर एक बार बच्चे से पूछ लीजिए कि ऐसा तो नहीं है कि बच्चे के पेट में चोट लगी थी एंड इंटरनल ऑर्गन्स में कोई प्रॉब्लम हुई है। ऑब्वियसली बाहर से कुछ नहीं दिखेगा, या हो सकता है बहुत हल्का सा नीला सा या लाल सा दिखेगा आपको, लेकिन अंदर जो है थोड़ा सा ब्लीडिंग हो रही है या कुछ कौन सा ऑर्गन में चोट लगी है उस पर ऊपर उसके ऊपर डिपेंड करेगा। Then या फिर कभी होता है कि मुंह से ब्लड आ रहा है या पॉटी में ब्लड आ रहा है या ब्लैक कलर की या ग्रीन कलर ब्लैक कलर की पॉटी होती है या ग्रीन कलर की उल्टी होती है, या फिर जो है बच्चे को डायरिया भी हो रहा है, भी परसिस्टेंट डायरिया हो रहा है, या फिर नॉर्मली भी डायरिया है तो ऑब्वियसली एक बार दिखा लेना चाहिए। Then breathing का भी सांस लेने में कोई दिक्कत हो रही है तो बहुत ही कॉमन कॉजेज़ नहीं है, बट यस डायबिटीज़ हो गया या कुछ अलग रीजंस भी रहते हैं जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है। या फिर जो है यूटीआई यूरिन इन्फेक्शन जो है, क्योंकि वो घर पर ऐसे ट्रीट नहीं होगा, उसके लिए एंटीबायोटिक्स ज़रूरी रहती हैं। तो उसमें अगर कोई पेशाब करते में जलन हो रही है जो और बाकी चीज़ें मैंने पहले ही बताई थी वैसा है, या काफ़ी बहुत ही सटल चीज़ें क्या रहती हैं, जैसे कि बच्चे का वेट कम हो रहा है या बच्चा उतना एक्टिव नहीं है, बच्चे का खाना जो है एपेटाइट काफ़ी कम हो गई है पहले के कंपैरिजन में, या जो है आप जो है ग्रोथ मॉनिटर करते रहिए कि बच्चे की ग्रोथ जो है अचानक से बढ़ना बंद हो गया है, वेट मीन्स ऑब्वियसली कि एक साल के बच्चे की ग्रोथ हो रही होती है, 4 साल पे उतना वेट नहीं बढ़ेगा। लेकिन अगर ऐसा लगता है कि बच्चे का वेट बिल्कुल रुक गया है, बच्चा ग्रो नहीं कर रहा है, बच्चा एक्टिव नहीं है, तो बहुत सारे कॉमन चीज़ें होती हैं। एब्डोमिनल टीबी हो गया, सीलियक डिसीज़ हो गया, काफ़ी सारी चीज़ें रहती हैं जिनको फाइंड आउट करना ज़रूरी है एंड उसके अकॉर्डिंग ही ट्रीटमेंट रहता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए।